अस्सलाम वालेकुम everyone, this is Abdullah Afridi from GM Corporation और आज इस वीडियो में review करने वाला हूँ cz scorpion evo 3 plus, जो कि scorpion evo 3 का लेटेस्ट वर्जन है, लेटेस्ट जनरेशन है। इससे पहले जनरेशन 1, जनरेशन 2, आ, ये जनरेशन 3 प्लस, ये इसमें कुछ मॉडिफिकेशन की है और ये cz company की बनाई हुई PCC carbine rifle है। और cz आपको पता है काफ़ी मशहूर प्रोडक्ट्स बनाती है, पूरी दुनिया में इनकी प्रोडक्ट्स मशहूर है। नेटो फोर्सेस को इन्होंने सप्लाई किया है फायर आर्म्स। ये सिस्का ज़बरजोका इसको बोलते हैं, काफ़ी यूनिक नेम, लेकिन इसको शॉर्ट किया है cz। और ये चेक रिपब्लिक की कंपनी है। आ, तो आज इस वीडियो में मैं आपको इसकी सारी डिटेल्स आपके साथ शेयर करूंगा और इसकी प्राइस टैग के बारे में आपको बताऊंगा कि आपको आजकल पाकिस्तानी मार्केट में किस प्राइस टैग में मिल जाती है। तो वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप इस चैनल पे नए हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन को दबाएं ताकि आने वाले हमारे जितने भी फायर आर्म्स रिलेटेड वीडियोस है उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। शुक्रिया, स्टार्ट करते हैं। cz scorpion 3 plus ये आपको इस तरह की कार्डबोर्ड की बॉक्स में मिल जाता है। फ्रंट पे cz USA scorpion. Box को ओपन कर लेते हैं तो यहाँ पे सबसे पहले आपको एक यूज़र मैनुअल मिल जाता है, तो अगर आप इसको पढ़ना चाहते हैं इसको बेशक पढ़ सकते हैं। इसमें वारंटी भी मिल जाती है आपको। इसके साथ आपको दो मैगजीन मिल जाती है, 20 शॉट वाली। मैगजीन को निकालते हैं, डबल स्टैक मैगजीन्स है, ठीक है, और दोनों में 20-20 गोलियां आती है। पॉलीमर फ्रेम से बना हुआ है, फॉरएवर से लेकर कंप्लीट ब्लैक कलर में है, नीचे cz USA लिखा हुआ है और बहुत ही खूबसूरत फिनिशिंग में इसकी मैगजीन बनाई है, ठीक है। डबल स्टैक मैगजीन्स है, ये दो मैगजीन आपको इसके साथ मिल जाती है। ये एक चाइल्ड लॉक है, इसके थ्रू आप इसको लॉक कर सकते हैं जब घर में हो। सफाई के लिए आपको इसके साथ टूल्स मिल जाती है, डिफरेंट टूल्स इसमें गिवन होगी। लुब्रिकेंट्स है, ब्रश है और हार्ड ब्रशेस है, तो इसके थ्रू आप इसको साफ़ कर सकते हैं। तो अब राइफल की तरफ आते हैं। PCC carbine cz scorpion 3 plus, ये cz scorpion 3 का मॉडिफाइड और एडवांस वर्जन है। इसका डिज़ाइन जो है काफ़ी खूबसूरत लुक आपको प्रोवाइड करता है pistol caliber carbine में। अगर इस पे बट लग जाए तो बट के थ्रू ये और भी खूबसूरत लगता है, काफ़ी अच्छी लुक आपको प्रोवाइड करता है। और cz scorpion 3 इससे पहले जितनी भी थी वो थोड़ी सी बड़ी थी, 3 प्लस जो है इसको थोड़ा सा और भी कंपैक्ट कर दिया cz company ने। इसके जो नीचे डिज़ाइन है वो बिल्कुल एग्जैक्टली इन्होंने cz brand 2 के हिसाब से इसको मॉडिफाई किया है, डिज़ाइन किया है। काफ़ी खूबसूरत लुक आपको देता है। नीचे पॉलीमर फ्रेम से बना हुआ है, पिस्टल ग्रिप, नीचे बॉडी ये पॉलीमर फ्रेम से बना हुआ है, ऊपर ये स्टील से बना है। इसमें आपको रेल मिल जाता है, तो अगर आप रेड डॉट साइट या स्कोप लगाना चाहते हैं तो बेशक आप इस पर लगा सकते हैं। Adjustable robust metal iron sights लगी हुई है, आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं अपने मुताबिक। और मैकपुल की रिवर्सिबल हैंड स्टॉप इसके साथ आता है, ठीक है, हैंड के लिए कि आपका हाथ जो है आगे ना जाए। बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन है पिस्टल। इसे जनरेशन टू जनरेशन वन जो था इसका पिस्टल ग्रिप काफ़ी बड़ा था, लेकिन थ्री प्लस में इन्होंने पिस्टल ग्रिप को भी छोटा कर दिया है और इसकी जो मैगजीन रिलीज बटन है उसको ए आर फिफ्टीन शेप पे लेकर आ गए। देखिए आप, इस पर हम मैगजीन डालते हैं तो मैगजीन के साथ आप देखें बहुत खूबसूरत लगता है। ये nine M M semi automatic calibre carbine rifle है, पी सी सी इसको बोलते हैं। इसमें आपको थंब सेफ्टी भी मिल जाती है। यहाँ से जब आप इसको ऊपर करते हैं तो ये लॉक हो गई, ट्रिगर लॉक हो गई, नीचे करते हैं आसानी से आप थंब पे इसको नीचे ऊपर कर सकते हैं। नीचे करते हैं तो रेडी टू फायर होता है। ओवरऑल डायमेंशन के ऊपर बात करते हैं तो इसकी ओवरऑल लेंथ जो है यहाँ से लेकर यहाँ तक बट के बगैर तो वो 14.63 इंचेस तक मिल जाती है। हाइट आपको 8.9 इंचेस तक मिल जाता है। चौड़ाई विड्थ जो है वो आपको 2.4 इंचेस तक इसकी चौड़ाई आपको मिल जाती है। बैरल इसमें 4.2 इंचेस की लगी हुई है और वेट इस कंडीशन में जब इसमें एम्प्टी मैगजीन हो तो 2.13 केजी इसका कंप्लीट वेट बनता है। बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन किया है और ये top five PCC calibres carbine में शुमार होता है। cz scorpion बहुत ज़्यादा इसको पसंद करते हैं पूरी दुनिया में लोग, क्योंकि ये हंड्रेड परसेंट रिलायबल है, मेल फंक्शंस नहीं होते इसमें, कोई आपको रुकने की चांसेस नहीं होती और हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी को हिट करता है। तो अभी इसकी प्राइस टैग के ऊपर आते हैं। तो scorpion evo 3 plus की डिटेल्स आप लोगों ने देख लिया है। ये बहुत ही रिलायबल और खूबसूरत पीसीसी कार्बाइन राइफल है और ये दुनिया में टॉप फाइव पीसीसी कार्बाइन राइफल्स में शुमार होता है। cz scorpion evo 3, ये evo 3 का लेटेस्ट वर्जन है। इसमें मॉडिफिकेशन की है जो बहुत ही ज़बरदस्त है। आ, एक इसका जो लोट है वो यहाँ पे एम पी फाइव की तरह लॉक हो जाता है जब आपका मैगज़ीन एम्प्टी हो जाए तो जब आप इसमें दूसरा मैगज़ीन डालते हैं, लोडेड मैगज़ीन डालते हैं, उसके बाद आप इसको हिट करते हैं। अभी ये इसमें एम्प्टी मैगज़ीन है, इस वजह से ये यहाँ पे लॉक हो गई।
लेकिन बहुत ही ज़बरदस्त रिलायबल PCC carbine rifle है। और इसको आप दूसरी साइड पे भी लेके जा सकते हैं इसकी ब्लोड को। अभी लेफ़्ट साइड पे है, आप इसकी हैंड राइट हैंड साइड पे भी इसको कन्वर्ट कर सकते हैं। और इसका लॉक जो है डबल साइड है, तो दोनों हाथ के लिए ये आप इस्तेमाल कर सकते हैं। लेफ़्ट हैंड यूज़र है या राइट हैंड यूज़र है तो आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बट के साथ बहुत ही खूबसूरत लगता है, थोड़ा सा लेंथ भी ज़्यादा हो जाता है और और लुक भी काफ़ी खूबसूरत हो जाता है। लेकिन आ, बट इसके साथ कंपनी से आ, नहीं आता, इसके साथ बट आपको अलहदा परचेज़ करना पड़ता है। और पाकिस्तानी मार्केट में इसकी अलहदा बट जो है वो आपको मिल जाता है अस्सी हज़ार से लेकर एक लाख के बीच में, डिपेंड करता है। और यहाँ पे आपको रेल मिलता है, तो डिफरेंट लाइट्स या रेड डॉट साइड स्कोप्स वगैरह वगैरह अगर आप लगाना चाहते हैं तो आप इस पर लगा सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत रिलायबल राइफ़ल है और इसकी आपको cz कंपनी पाँच ईयर की लिमिटेड वारंटी प्रोवाइड करती है। बैरल इसमें कोल्ड हैमर फोर्ज की लगी हुई है, इसमें चैम्बर सब कुछ जो है वो क्रोम होती है, क्रोम लैंड होती है, तो इसको जंग नहीं लगता आसानी से। इसकी प्राइस टैग के ऊपर आते हैं तो ये Evo 3 plus, ये scorpion Evo 3 का लेटेस्ट वर्जन है। ये आजकल आपको पाकिस्तानी मार्केट में मिल जाता है साढ़े पाँच लाख से लेकर छः लाख के बीच में, डिपेंड करता है। ये बहुत ज़्यादा इंपोर्ट होती भी नहीं है, बहुत रेयर होता है मार्केट में, कभी अवेलेबल हो कभी अवेलेबल नहीं होती, लेकिन जब अवेलेबल हो, आजकल ये इसका कीमत चल रहा है, कल शायद इसकी कीमत जो है और हो, लेकिन मौजूदा आज की दिन में आ, इसकी ये रेट चल रहा है पाँच साढ़े पाँच लाख से लेकर छः लाख के बीच में। और इससे जो आ, पुराना मॉडल था उसकी प्राइस एक लाख फ़र्क होता है ऑलमोस्ट। तो अगर आप लोगों ने हमारे साथ कांटेक्ट करना है cz evo 3 plus के लिए या कोई और राइफ़ल के लिए, पिस्टल के लिए, तो आप हमें इंस्टाग्राम, फेसबुक पेज और गूगल पे आप हमें सर्च कर सकते हैं, आपको हमारी कांटेक्ट डिटेल्स मिल जाएगी। जो भी इंफॉर्मेशन आपको चाहिए इंशाल्लाह हम आपको प्रोवाइड कर देंगे। तो दैट्स इट, ये थी हमारी आज की वीडियो cz scorpion evo 3 plus के हवाले से। हम मुलाकात करेंगे अगली वीडियो में। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।